कैसे हो दोस्तो मैं हो Android Jacks, आपका स्वागत है में हमारी चैनल पे और चैनल सब्सक्राइब ना की हो तो चैनल सब्सक्राइब करदे और नॉटिफटेस बेल पे प्रेस करदे आज में आपको सिखाऊंगा की कैसे हम Android phone की system apps को अनिस्टॉल कर सकते हैं जो अंदर अनिस्टॉल का उप्सन निया था और कुछ अन्यूजॉल लेप्स होती है जो हम यूज नहीं करना चाहते हो फिर भी कंपनी ने अंदर दे रखी है तो हम उसको अनिस्टॉल कर से जैसे कि यह मेरे पास Samsung G7 Prime है उसमें Samsung की कुछ Apps मैंने अल्रेड़ी अनिस्टॉल कर दी है तो यहां पे नहीं दिखा रही है मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो में कि कैसे अनिस्टॉल करते है ठीक है जैसे कि यह Samsung Note से Samsung S Secure है Samsung Max है तो यह वागेरा जो आयप होती है जो हमें कोई काम नहीं होता है उसका तो कैसे डिलेट करना है मैं आपको सिखाऊंगा तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं लेट्स टार्ट हां तो दोस्तों सुनु करते हैं कि मेरे पास Samsung J7 Prime है जो भी मैंने कनेक्ट किया हुआ है इसमें दिखाता हो कि कौन-कौन सी में एप्स अनिस्टॉल करने वाला हो जैसे कि यह दिखा रहा हूं Samsung Health है Galaxy Store है Samsung members है यह वगरा मैं यूज नहीं करता हूँ जनरली कोई यूज नहीं करते हैं कुछ ही लोग होते हैं जो इस एप को यूज करते हैं और Google की भी कोई कोई एप्स होती है जो प्ले मूवीज वगरा वगरा होती है वह बहुत कम लोग यूज करते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ पहले मैंने एक एप अनिस्टॉल किया हुआ है सेमसंग पे मीनी करके एप था वो मैंने अल्रेड़ी अनिस्टॉल कर दिया हुआ इसलिए दिखा नहीं रहा है इसमें आप देख सकते हो ठीक है और आगे भी आगे भी मैं एक और एप अनिस्टॉल करता हूँ तो आपको मैं स्टेप वाइस दिखा हूँ पहले सबसे पहले सबसे पहले सेटिंग में जाके दिखाता हूँ आपको एपस में जाते है इसमसंग हैल्थ वेर इस सेमसंग हैल्थ वेर इसमसंग हैल्थ एसमसंग हैल्थ यह तो यह ज़से तो आप से एंश्टाल सो यह अनिस्टाल कैसे करें यह अपको सिखांगा ओके अपको लैट नहीं जो सेमसंग में एंश्टाल करक्या वो मैं आपको दिखांगा इसमें नॉट इंस्टाल तिखायेगा ठीके, यह रही, Samsung Play Mini, दिखा रहा है, बाजू में लिखा हुआ है, not installed, अंदर जाके देखे, not installed, ओके, तो यह Samsung Health है, जो, वो हम uninstall करके देखे, ठीके, यहाँ पे कोई option नहीं है, अभी, ठीके, तो कैसे uninstall करना है मैं आपको दिखा हूँगा, ठीके, तो सबसे पहले प्ले आपके हमको सर्च करना है, package name viewer, या, उस एप को, हाँ, version 2 वाला, उसको install करना है, मैंने अप अल्रेडी install किया हूआ है, तो ओपन करते हैं, ठीके, तो हमको जो भी, जो भी एप uninstall करनी है, उसको देखना है, user apps में ही, वो available होगी, जैसे कि हमने बोला था, Samsung Health uninstall करने वाला हू तो उसको डूढ़ना है पहले हमें, तो इसको डूढ़ना है पहले हमें, तो इसलिए हमारा फॉन अटकता रहता है, अटकता रहता है, तो हमें उसको select करना है, यहाँ पे जो नीचे दिखा रहा है वो package name है, जो हमको uninstall करने में काम आएगा, तो उसको select करना है, just copy that and send to your computer, यह, जितनी भी app आपको uninstall करनी है, सबको आप एक साथ select कर सकते हो, और computer में, आपके PC या laptop में बेज सकते हो, ठीक है, तो let me start this, basic procedure, यह, आपको, wait, yeah, first of all, आपको settings में जाना है, phone के, और about phone में जाना है, ठीक है, developer option on करने के लिए status में, software information में जाना है, yeah, there is software information, yes, उसके अंदर हमको है, बिल्ड नंबर पे टैप करते रहना है, जब तक आप लिखा हुआ ना है, यह, तब तक टैप करना है, ठीक है, developer mode is on, yeah, just go back, MI phone users के लिए, build number नहीं आएगा, उसमें MIUI नंबर आएगा, MIUI लिखा हुआएगा, version, यह, and there is, yeah, connected, and allow, just tap on allow, and go back, so your phone is connected to your PC in debugging mode, just download platform tools, yeah, link is in my video description, just extract it, yeah, open platform tools, yes, yes, आपको यहाँ पे, shift plus right click करना है, तो यह option आएगा, open power cell window here, windows 7 और others के लिए आएगा, cmd open होगा, cmd में open करना है, इसमें windows power cell में open किया है, तो यह जब खुल जाएगा, debugging हो रहा है अभी, तो कुछ coding's है, जो coding's मैंने, description में दिये हुए है, वो copy कर ले, और अपने PC में डाल दे पहले, perform करने से मेले, तो यहाँ पे लिखना होता है, जो मैं अभी लिख रहा हूँ हो लिखना होता है, तो देख लो एक बार, सब्सक्राओ यहाँ, स्कुलडड़्स संसंग हेल्थ सहने करने है, तो, स्कुलड़्स , by mistake dot dot slash adb devices and just press enter and there is look your device is connected and there is type again dot slash adb cell and press enter this is success yeah now you can now you can uninstall system apps from coding this i am just copying this coding p.m. uninstall kuser 0 just copy and right click to paste here paste doesn't skip just a second let me let the Ling paste it let's copy let's copy और आगे आएगा पैकेज का नाम पैकेज का नाम हमने जो पहले कॉपी कर लिया है वो हम ले लेंगे तो समसंग हेल्थ का जो पैकेज है उसको हम उठाएंगे ठीक है वो कॉपी करके कॉपी करना है जस्ट समसंग हेल्थ यह रहा यह रहा पैकेज का कॉम.android.app.self कॉपी एंजिस पेस्ट एंजिस प्रेस एंटर रहा यह जस्ट एंटर कॉपी एंजिस ए ठीक मेंडर एंटर yeah just answer and there is return success yeah there is no app here you can see that app is uninstalled automatically yeah just go back to phone and you can check out the phone hole there is no samsung health or whichever whatever you are installed one other app try okay ठीक है, पॉनसी है या, गूगल फोटोज हम ट्राइ करते हैं, तो ये गूगल फोटोज में यूज करता नहीं हूँ, इसलिए मैं गूगल फोटोज अनिस्टल करूंगा, तो पैगेज उठाते हैं, ठीक है, आगे का जो बोडिंग है वो सेमी रहेगा, अगर आप पहली बार कर रहे हो, तो कोडिंग आगे का जो है, सेल और डिवाइस वाला वो ही रहेगा, फिर ये आएगा, फिर उसको पी एम अनिस्टल करके जो लिखना है, अमको लिखना रहेगा, तो ठीक है, मैं फिर से लिख देता हू, पीम अनिस्टल, के यूजर 0, और पैकेज का नाम अर एंटर, जस्ट अर्टर, तो रहे एंटर, तो रहे गए, आप पीम अनिस्टल, और ऐस बीखना, दोस्तो के, शुछ फेना, तो ये नहीं हो रहा है, तो क्या खरना है, मैं आपको पूरा सिखाऊंगा, ठीक है, और दूसरे खोई फोन मे नहीं होता है, तो वोभी मैं कि कैसे करना है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ